बड़ों को प्रणाम, बच्चों को प्यार, आप सबको नमस्कार, जय हिंद साथियों। मैं आर के नायक आप सभी का Indian Polity की एक बहुत ही महत्वपूर्ण श्रृंखला में हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। आज साथियों हम उद्देश्य-प्रस्ताव यानी उद्देश्य संकल्प के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे साथियों, जो कि भारतीय संविधान का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। अब साथियों इससे पहले आशा करता हूं आपने हमारे वीडियो को जरूर देखा होगा। अगर वीडियो नहीं देखे हैं साथियों इससे पहले के, तो उन वीडियो को जरूर देखें और Indian Polity से संबंधित आप स्टडी मटेरियल जरूर डाउनलोड करें, क्योंकि साथियों ये जो टॉपिक आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे, ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे, क्योंकि साथियों ये polity की एक कंप्लीट सीरीज है जिसके अंतर्गत आप Indian Polity यानी भारतीय संविधान से संबंधित पूछे जाने वाले प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर देने की स्थिति में अपने आप को पाओगे जब हमारी वीडियो श्रृंखला जो भारतीय राजव्यवस्था Indian Polity से संबंधित है कंप्लीट सीरीज देखने के बाद, और साथियों जो पुस्तक आप यहाँ पर देख पा रहे हो इनमें से जो पीडीएफ आपको दी जाएगी उस पीडीएफ को रिवीजन करने के बाद में आप ऐसी स्थिति में अपने आप को पाएंगे कि आप भारतीय संविधान, भारतीय राजव्यवस्था, Indian Polity से संबंधित पूछे जाने वाले प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर देने की स्थिति में अपने आप को पाओगे। तो साथियों आज हम जो जानकारी लेते हैं वो उद्देश्य-प्रस्ताव या उद्देश्य संकल्प के बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। सबसे पहले साथियों आप यहाँ पर देखिए, उद्देश्य-प्रस्ताव पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा साथियों 13 दिसंबर 1946 को प्रस्तुत किया गया। एग्जाम में क्वेश्चन अगर पूछा जाए उद्देश्य-प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। डेट पूछ ली जाए तो साथियों 13 दिसंबर 1946 को प्रस्तुत किया गया था। उद्देश्य-प्रस्ताव को भारतीय संविधान के दर्शन एवं संगठन का आधार स्तंभ माना जाता है। अब आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लें कि भारतीय संविधान का दर्शन किसे कहते हैं, तो साथियों आपका राइट आंसर क्या होना चाहिए, उद्देश्य-प्रस्ताव। और दर्शन और संगठन जो है संविधान का, उसका अगर आधार स्तंभ पूछा जाए तब भी साथियों आपका उद्देश्य-प्रस्ताव जो कि पंडित नेहरू ने प्रस्तुत किया था, इसलिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है साथियों आप सबके लिए। तो यहाँ पर देख लेते हैं साथियों, भारत एक स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य है। उम्मीद है कि साथियों आप समझ गए होंगे। यहाँ पर साथियों संविधान की जो उद्देशिका है उसमें ये संपूर्ण जानकारी आपको दी गई है और इनसे संबंधित एग्जाम में क्वेश्चन क्या-क्या पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहले साथियों भारत ब्रिटेन के अधिकार में आने वाले भारतीय क्षेत्रों देशी रियासतों और देशी रियासतों के साथ में भी साथियों क्या है, बाहर के ऐसे क्षेत्र जो हमारे संघ का अंग बनना चाहते हैं का एक संघ होगा। यानी भारत में क्या है साथियों, जो भी बाहर के थे उन सब में से क्या है, कोई भी शामिल हो सकता है कभी, तो इन सब का एक संघ होगा जिसको हम क्या कहेंगे, भारत कहेंगे। उसके बाद में साथियों यहाँ पर है संघ की इकाइयाँ स्वायत्त होगी, यानी एक पूरी तरह से स्वतंत्र होंगे, इन पर किसी भी प्रकार का कोई दबाव नहीं होगा। साथ ही उन सभी शक्तियों का प्रयोग और कार्यों का संपादन कर सकेंगी जो संघ ने अपने हाथों में नहीं लिया हो। उसके बाद साथियों हम यहाँ पर देखे देख लेते हैं कि संप्रभु और स्वतंत्र भारत तथा इसके संविधान की सभी शक्तियों का सत्ता का स्रोत जनता थी, यानी हम भारत के लोग, यानी इसका जो संविधान का अगर सही तरीके से देखा जाए तो पूरी शक्ति किसमें निहित है, वो है साथियों भारत की जनता में। इसीलिए सबसे पहले लिखा गया है कि हम भारत के लोग। तो साथियों उसके बाद में हम देखते हैं यहाँ पर, इसमें है साथियों यहाँ पर भारत के सभी लोगों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, कानून के समक्ष समानता, प्रतिष्ठा और उसके बाद में साथियों प्रतिष्ठा के बाद में यहाँ पर है और अवसर की समानता तथा कानून एवं सार्वजनिक नैतिकता की जो सीमाएं थी उन सीमाओं में ही रहते हुए भाषण, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म, उपासना, व्यवसाय, संगठन और कार्य करने की मौलिक अधिकारों की गारंटी और सुरक्षा दी जाएगी। ये साथियों इससे संबंधित है। तो जैसा कि साथियों आप यहाँ पर भी देख सकते हो, भारत का जो संविधान है उसमें उद्देशिका में क्या है, हम भारत के लोग, भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न और उसके बाद में समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए साथियों अब यहाँ पर सबसे पहले आप देखिए कि इसमें ये शब्द कौन कौन से ऐसे शब्द है जो बाद में जोड़े गए थे। साथियों कमेंट करके बताइए, मैं आपको इसके बारे में आगे जानकारी दूंगा कि कौन कौन से शब्द है जो बाद में जोड़े गए हैं।
तो यहाँ पर है साथियों, अल्पसंख्यकों को और पिछड़े वर्ग के जितने भी लोग थे उनको, वह जनजाति क्षेत्र दलित जो थे उनको, वह अन्य जो पिछड़े वर्ग थे उनको समुचित सुरक्षा दी जाएगी, ऐसा प्रावधान हमारे संविधान में किया गया। गणराज्य की क्षेत्रीय अखंडता तथा जल और आकाश में इसके संप्रभु अधिकारों की रक्षा सभ्य राष्ट्रों के कानून और न्याय के अनुसार की जाएगी। यहाँ पर राष्ट्रीय एकता और अखंडता से संबंधित है साथियों। और यहाँ पर देख सकते हो साथियों, ये है हमारा अखंड भारत। अब साथियों उसके बाद यहाँ पर हम देखेंगे विश्व शांति और मानव कल्याण के विकास के लिए देश स्वेच्छापूर्वक और पूर्ण योगदान करता रहेगा। यानी भारत को विश्व शांति के रूप में महत्वपूर्ण माना जाता है। अब साथियों आप यहाँ पर देखिए, ये जितने भी टॉपिक हमने पढ़ाए हैं उनमें से अगर आपको किसी भी टॉपिक का पीडीएफ प्राप्त नहीं हुआ है तो आप पीडीएफ ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए, रिवीजन करते रहिए। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में एक नए उम्मीद नए जोश के साथ। तब तक आप इसी तरह पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।